हरे कृष्णा तो दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है मारे आज के टॉपिक और डिस्केशन के अंदर तो आज हम दोस्तों जो टॉपिक डिस्कुस करने वाले हैं उस टॉपिक का नाम है जैंड हाव तो मेंटेन फेथ इन एक्स्ट्रीम डिफिकल्ट सिचुवेशन इन ऊपने आपके ऊपर विश्वास करना किसी कामि के अंदर बिश्वास करना वोत आपने हें नाव में हम विश्वास जो हमारा तक क्या फायदा किया ज़रूरवत है। तक सिच्विशन के अंदर भी अपने उपर हम कैसे विश्वास बना करें शक्ते हैं अपने फेट को कैसे स्टॉम कर सकते हैं आज के हम इस विश्कुस है करने को बिस्क्ष करने बार हैं। अब लगता है कि आप सब लोग जो हुआ श्रीला प्रहुपाद जी से जानते हो गे श्रीला प्रहुपाद जी जीवन से काफी कुछ सीख सकते हैं तो एक छोड़ा सा स्टोरी है पास्टाइम में I like to start this topic from the past time of श्रीला प्रहुपाद प्रहुपाद जी को आदेश बिला था अपने गुरु महाराज से कि आप पूरे विश्व के अंदर श्रीमत भगुत गीता और श्रीमत भागुतम का प्रचाय बशार करिए और इसके लिए प्रहुपाद जी ने जो भगुत गीता और कई वैदिकल ट्रीचर्चर्स को यंशने ट्रीचर्चाइब्स इसके लाइन सागण प्रहुपाद ऑफ्राचि इसके जाते हैं कि कॉछ सब्सक्रणा मारे गरे यह और क्लच नीचे गिर जाते हैं तो प्रपाद वोस्टिंकिर ढत अट ताम की वाइस इसां एक अपकर देखा जाते हैं प्रभवान को काम गरहें बहभान का प्रचारबसार करें है प्रभवात के जीवन में हैं एक्स्ट्रीम टफ सिचुवेशन कह देरने कि है भावजद को गाय थका मार दे रहे हैं प्रपाद उपका कई लाइफ इंडे भ स्ट्रेट को प्रपाद अपने पुक्स के बदाते हैं कि एक डिवोटी के situation में डिवोटी के life के situation में भी असी tough situation आ सकती है जा उसको कुछ समझ नहीं आ रहा क्या करना है, कैसे करना है क्यों करना है So, devotee can be perplexed but he cannot be discouraged तो perplex होना और discouraged होना दोनों में जमीन अस्मान करता है हो सकता है कि life में suddenly difficulties आजाए कुछ ऐसी situation आजाए जिसको पर हमारा कोई control नहीं है और उसकी वज़े से हम perplex हो जाए perplex का मतलब है दोस्तों कि हमारा intention तो है कि हमें spirituality करना है हमारा intention तो है कि हमें कोई काम को करना है हमें अपनी पढ़ाई को करना है जौब को करना है हमें अपने आपको एक better person बनाना है हमारा intention है बड़े हमें समझ नहीं आ रहा है अभी life की जो situation है उसके अंदर में करना क्यार मुझसे होगा नहीं मेरे बसका नहीं है मैं तो विसाई हूँ मेरे काम का नहीं है सो यह जो जो psychology जो thought process दोस्तों second one इसको हम कहते हैं discouragement and the first जहां पर हमें कुछ समझ नहीं आ रहा है जो हमें straight clear नहीं क्या करना क्या नहीं करना that that phase is known as perplex situation so devotee life में से situation आ सकती है कि हम perplex रहें बट जरूरी नहीं कि हम problem तब होता है दोस्तों जब हम perplex situation को भी हम जो है इसको transform कर देते हैं हम जो है discouragement वाली phase करता है तो हमें समानना पढ़ेगा दोस्तों कि as a human we have human conditions and there is also known as there is also second term which is human human conditioning so human conditioning है और human condition है इस दोनों को हम समझते हैं because इन दोनों का बहुत important relation है हमारे आज की topics से human condition से दोस्तों मतलब है कि because as a human we are limited आप भी limited and मैं भी limited everyone has some his own limitation और we are very finite हमारी सोचने की समता हमारी समझने की समता हम बहुत finite है बहुत minute actually हम गलती कर सकते हैं हम दोके में आ सकते हैं हमारी सोचने की संता हमारी पुद्धी की संता हमारी पुद्धी की समता है बहुत limited है so we as a human we have certain human condition and there is also human conditioning conditioning से मतलब दोस्तों कि हमारे brain के अंदर हमारे mind के अंदर रप्रकार की conditioning अंगर का conditioning है lust का conditioning है enviousness का conditioning है so यह human conditioning को कहा जाता इसको human conditioning कहा जाता दोस्तों so spirituality follow करने का परपस यह होता है दोस्तों कि हम spirituality follow करने के हम जो spiritual practice को follow करें knowledge less spiritual knowledge करो जिसके वज़े से हम अपने human conditioning को तोड़ पाए human conditioning को कम कर पाए that is the purpose of human conditioning को कम करना अपने अंदर से अंगर को greed को envy को lust को इन सब चीज़ों को कम करना that is the ultimate purpose of doing spiritual practices so human conditioning को कम किया जा सकता है human conditioning को को कम करना स्कुषण करना है spirituality hem in knowledge यह देता है but spirituality follow करने का मतब यह निहीं human condition से पार चला जाओगा में human condition से पार हो जाओंगा अब मेरे को कोई problem नहीं होगा अब मेरे को कोई difficulty नहीं आएगा अब मेरे जिवन में कोई समस्या ही नहीं आएगी So that is a wrong conception कि मैं अगर spirituality कर रहा हूं मैं भक्ती कर रहा हूं मैं अपने life में devotion को follow कर रहा हूं तो मेरे life में human condition से मैं पार से लगा हूँ तो एक devotee भी perfect हो सकता इसको अगर हम समझने का प्रयाश करें दोस्तों कि अगर for example मुझे market जाना है दोस्तों मार्केट जाने के लिए मैं गली की तुरू जा रहा हूं और रात का समय है और अचानक जो है गली के अंदर जो है जो जितने क्या करूं कैसे करूं मुझे को पता ही नहीं चल रहा क्या करो अम्सका नहीं है यह नहीं है वह नहीं है टाइम पाया मेरी किस्मत खराब है सब्सक्राइब इस नहीं होगा तो वो कुछ नहीं करेगा अपने जेप केंटर हां डाल के अपना मोईल निकालेगा मुबाइल से फ्लैसलाइट को अन करेगा फ्लैसलाइब करने से परपस ओसको पूरा घंपर लॉजर तो नहीं होगा तो सक्वस्मक इतना दिखाया देने लिए कि इमीडीट कि then we have to apply a formula and that formula known as triple s formula triple s formula से मतलब है दोस्तो small simple steps हमें छोटे-छोटे कंदम उठाने चाहें जितना हम देख सकते हैं जितना हम कर सकते हैं जरुरी नहीं कि हम बहुत बड़ा जो हैं फटने खान वाला काम कर लें बहुत एक्स्ट्रीम हम बहुत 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 बड़ा काम करते हैं बगाता कर हमारे life में कई सारे variables हैं कई सारे changes चल रहे हमारे life के अंदर तो long term हमें नहीं पता कि क्या कर पहेंगे बट इवन दो difficult situation के अंदर दोस्तों हम जो है small simple steps का use करके दोस्तों छोड़ी छोड़ी कदम उठाके हम अपने life के अंदर यह जो हमारा perfect का phase है इसकों क्रॉस कर सकते हैं हो सकता है कि हम भक्ति करना चाहते हैं हमारे intention अब हमें समझ नहीं आ रहा है क्या करना है तो हमें small steps लें जितना हम कर सकते हैं उतना करें हम भावान का chanting कर सकते हैं गीता पढ़ सकते हैं lecture सुन सकते हैं कीट्व सुन सकते हैं हमें कुछ समझ नहीं है कि क्या करना है कुछ financial classes चल रहा है there are many variables कुछ भी चल रहा हो हम हमें नहीं पता है कि long term में मुझे क्या करना है बट अभी आजे राइट नाव पर्शान होने के बज़ए हमें small simple steps अपने गराम का life में इसको adopt करते हैं spirituality कंदर भी गरम इसको adopt करते हैं दोस्तों की I can serve Krishna मैं भावान को जितना सर्फ कर सकता हूं मैं कुछ नहीं कर सकता हूं भावान फ्लावर लाजए भावान को फ्लावर अपर कर सकता हूं मैं भावान को फ्लावर अपर कर सकता हूं चंति कर सकता हूं भावान का नाम लेक्ता हूं इसकता हूं तो मैं जितना कर सकता हूं दोस्तों what we can do we should do is this is not a small simple step and by doing this gradually we will cross the perplexed phase of our life और देरे देरे वो फेज जैसे दूर होगा दोस्तो देन वी कैन हम अपने लाइफ के स्टफ फेज से बहार निकल सकते हैं तो रादर देन हम जो है डिफिकल सिचुवेशन के अंदर हम आके डिस्करेज हो जाएं और हम गिव अप कर दें कुट कर दें उससे अच्छा है दोस्तो कि हम स्मॉल सिंपल स्टेप्स का यूज करें अपने लाइफ में ग्राजुली एड्वांस करें अपने लाइफ कंदर श्टेट को करना चाहता हूं और मैं पर्फ्रक्स सिचुएशन जी गुजर रहा हूं को आम दौनर सकते हैं मैं आगाइट केसा कंचे में लाइफ श्रूशन के सकते हां Heb लूशन के लूशन कृस वैफ और मों आप ब्स coalition का hap внदώ भाॉस तूह दे के सब्राति है वंगा रेक्स में कृटते हैं वं प्रस्टेंड शीट ड्रूशन कहते हैं तीसरा नजरिया भी है, तीसरा नजरिया ये है कि हम अपना प्रॉब्लम्स को देखने का नजरिया बदल सकते हैं दोस्तों, सारा खेल नजरों का है, वरना प्रॉब्लम्स में दोस्तों कुछ रखा नहीं, प्रॉब्लम्स को देखने को हम किस तरीके से लाइफ को देख रहें किसी सिचुवेशन को इसके उपर भी काफी जादा लाइफ और हम क्या डिसीजन लेते हैं दोस्तों यह भी काफी मैटर करता है और सब्सक्राइब भी कुछ तरह देखने के वजाएगर वस प्राब्लम को ऐसे अफपरिशुरिटी के तरह से एक मॉक्य और अवसर गरूम मैं अपने मैं एक मॉका है अपने अपको इंप्रूव करने का अपने आप अपको अपने असल ग्रोथ करने का मरे पास मोका है मेरे प्रञाइस पाइस दिफकुल्स सिपाइशना था इंग इन थेगा था करती है आपको प्रॉल्म को प्रचुनिटी देखने का और उस प्रॉल्म में जो पैन हो रहा है था रहा है इस अधर दर्द होता है प्रॉल्म है तो यह वी आप टॉर्ड एट पें उस पेंगो टॉल्रेट करते हैं अगर अपने आपको सेल्फ ग्रोथ करते जा रहें सेल्फ एट्वांस करते जारें दोस्तों दिर हमें पता सलता है कि उस प्रॉब्लम की वज़े से हम लाइफ में काफी कुछ आगे बढ़ जाते हैं काफी कुछ अचीव कर लेते हैं और यह भगवत गीता का मेंसेज है दोस्तों इन भगवत गीता यह ने सिकाती कि प्रॉब्लम को सॉल्फ करना है तो हम प्रॉब्लम को सॉल्फ नहीं कर सकते हैं एक प्रॉब्लम सॉल्फ करेंगे तो दस प्रॉब्लम और भी खड़ी है दोस्तों और दिस लाइफ अपने हाप में प्रोब्लम है। करना क्या है दोस्तों कि प्रब्लम को सौल करने कवज़ प्रोड्लम को टॉलरेट करना है। और नॉलिज लेके अपने आपको इंप्रू परमानिंग प्रॉब्लम नहीं रहती है। इसका अग्जामपल भगोदीता में भगवान देते हैं चप्रट्ट्र 2 वर्स नंबर 14 कंदर कि जैसे सीजन है अब इसा गर्मी का सीजन चलता है पर गर्मी के खतम होने के बाद तो फिर से ठंडी आती है ठंडी के खतम होने का फिर से घर्मी आती है तो यह साइकल दोस्तों स प्रॉबलम को जो है तोलरेट जोसमें हमें पेन हो रहा दोस्तों पेन को टॉलरेट करते हुए हम आगे बढ़े हम आगे बढ़े दिस दर दिस दर वे ने नाग जो करते हैं रिज दॉस दर प्रॉबलम को टॉस दिस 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 टूस कामने अग अगर हम प्रयास करते हैं दोस्तों If we try and try and try then definitely we will get succeeded और अगर हम प्रयास करते हैं तो definitely भगवान ओ aircraft करते है भगवान हमारे लिए onions करते है God helps those who help themselves So, अगर हम इस तरीके का प्रयास करते हैं हिमत नहीं हारते हैं दोस्तों Discourage नहीं होते हैं हाज करता है जो Mov dogs को है का है अदी डीटो आपको आज अच्छा लगा होगा आपको यह वीडियो कैसा लगा कि संदु है क्श्क कर दो गार कर सकते हैं- और मांने इस प्रकृतों क्लें मुझे से पूच सकते हैं थेंक यू एरे मुझे अ कि वेरी मुच ओर गॉट